Good morning children in previous video we have read chapter 2 and today we do the exercise of chapter 2 So let's start exercise time A. Aural questions So first of all we start with oral questions answer Name the three parallel range of Himalaya Himalaya की three parallel range की नाम बताईए Greater Himalaya, Middle Himalaya and Outer Himalaya Himalaya divided into three parallel range Are Greater Himalaya, Middle Himalaya and Outer Himalaya Okay Next Name the river of Himachal Pradesh Himachal Pradesh की rivers की नेम लिखने हैं आपको The river of Himachal Pradesh are Ravi, Bees, Chinab and Satluj ठीक है Ravi, Bees, Chinab and Satluj R, E, V, I, Ravi, B, E, S, B, E, S, C, H, E, N, E, B, Chinab S, A, T, L, U, G, Satluj Clear Next question number B option Sorry, question B Take the correct option आपको correct option पे option को read करके answer लगाना है Okay First of all The height of the Mount Everest is Mount Everest की height पतानी है आपको इसमें यह option लिखने हैं 8,586 8,484 8,884 यह ना wrong answer है Mount Everest की जो height है वह है 8,848 मीटर्स ठीक है तो आप इनमें से किसी भी option को cut करके आप यह लिख लेजिए 8,848 मीटर्स Height of Mount Everest की है? 8,848 8,848 यह options all are wrong okay all option are wrong so you write the height of mount average here 8848 meters okay next question b the himalaya mountain range can be divided into dash parallel range himalaya mountain range can be divided into parallel range how many parallel range can be divided into three parallel range mountain range can be divided into three parallel range tick कीजी यहां पे three okay question number third which of these which of these is the capital of nagaland इन में से कौन सी capital of nagaland है nagaland की राजदानी है कोहिमा अगरतला या सिलाओं आपको पता है कोहिमा is the capital of nagaland so टिक है कोहिमा ए नमबर वन पे टिक कीजिए थार्ड कोशन में नमबर वन पे टिक कीजिए कोहिमा ओके टिक लिए अपनो गरें ओके नेक्स्टर वेर डू ट्यूरिस्ट टेक राइट इन शिखर्स कहां पर है जो ट्यूरिस्ट हैं बरियाट परियाटक हैं वो टेक राइट राइट करते हैं शिखर्स पर शिखर्स पर चड़ते हैं तो कहां पर चड़ते हैं माउंट आबू में इंडियन अजियन में ये डल लेग में तो टेक राइट तो शिखर्स पर टेक राइट कहां होगी माउंट पर होगी तो माउंट आबू अंसर है माउंट आबू टेक हैं माउंट आबू ठीक है, वेर, डू, ट्यूरिस, टेक, राइट, टीन, शिखर, माउंट आवो, ठीक है, नेक्स्ट है, फाइब नमबर, मास्क दान्स इस वेरी पापुलर इन, मास्क दान्स है, जो कहां का फेमस है, लदाक का, उत्राखंड का, या कश्मीर का, ये सभी ओप्शन्स इसमें गल शिखके म, ये फिर आप कश्मीर को कटकर के शिक दान्स इसमें सिखके म, लेकिक लिए, आप लिए, मास्क दान्स इस पापुलर इन, सिखके म, एस आइडबल के, इन सिखके म, ठीक है जगर, ये आप राइट इन, एक बार उर आप रिपीट कर लींगे, फर्स्ट में हाय ट 122800848 है हिमालया कीतनी पहलेड़ीजी है हिमालया मौन्टेन रेंज कें वी डिवाइडे इन्टो तीरी ठीरी 221 बावेंज ठीक है नैक्त है which of these is a capital of nagaland nagaland की capital कौन सी है को हीमा ठीक है वेगु टूरिस्टेक राइड अ चिकर्टोंगरों सब्सक्रों है वेरी पापुलरी सिक्केम, ऐसा ही डबल के आई एम सिक्केम, ठीक है, नेक्स्ट आजे ही आप, सी पे, सी, मैच दा फोलेंग, आपको फोलेंग को मैच करना है, इधर ये स्टेट्स दिये गए हैं और यहां इनकी कैपिटल दी हुई है, आसाम, मनिपूर, मेगाले, नागलें तिरपुरा एंड, उत्राकंड है, और उनकी कैपिटल दी हुई है, देरादून, कोहिमा, देशपूर, अगरतला, इमफार और शिलोंग, आपको मैचिंग करना है, असाम की कैपिटल कौन सी है, देशपूर, आप मैच करेंगे, असाम की कैपिटल को, थ्री ओप्शन से, द देशपूर, ओके, यू दो ए लाइन, फ्रॉम आसाम टू देशपूर, इमफार, नेक्स्ट अकिन है, मैचिंगन है, मैचिंगन है, मैचाले, देशपूर की कैपिटल है, उत्रॉप्शन फाइब और शिलोंग, आप द्रॉ करेंगे, लाइन, मैचाले सी लोंग, देशपू 6th number okay next is Nagaland Nagaland की capital Kohima the capital of Nagaland is Kohima option 4 number Nagaland से option 2 पे Kohima पे line करेंगे okay draw a line from Nagaland to Kohima okay Tirpura the capital of Tirpura is Agartala so draw a line from Tirpura to Agartala option 4 नेक्ट उत्राखंड, उत्राखंड की कैपिटर उत्राखंड इस देहरादून, तो ट्रो एलाइन फॉत्राखंड तो ओफिन ए, देहरादून, क्लिया चिल्रेंट, ओके, नाव दिस फिलप्स टाइम, हिमाचल प्रदेश इस बौर्डर्ड बाइ डेश इन दा वेस्ट, हिमाचल प्रदेश है, जो बौर्डर्ड है, वेस्ट में किस से है, पंजाब से, P-U-N-J-A-B, पंजाब फिल किजी यहां पे, ठेलर्ण, राइड इस पेलिंग, P-U-N-J-A-B, पंजाब, सेकिंड, डेश इ locked state located in the Himalayas. Land locked state कौन सा है? Sikkim. S I double K I am Sikkim. Land locked state कौन सा है? Sikkim. ठीक है? S I double K I am Sikkim. Turn the page. Page number 20. Next question. Dash is official language of Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir की official language कौन सी है? Urdu. U-R-D-U. Urdu. Jammu and Kashmir की official language कौन सी है? Urdu. U-R-D-U. Urdu. ठीक है? लिकिए राइट टाम कीजिए. Urdu. Dash is very wet state. सबसे wet state, सबसे मेघाले. M-E-G-H-A-L-A-Y-A. मेघाले. ठीक है? मेघाले. ठीक है? मेघाले is very wet state. सबसे मेघाले है. M-E-G-H-A-M-E-G-H-A-L-A-Y-A मेघाले है. ठीक है? ठीक है? A-R-U-N-A-C-H-A-L-P-R-A-D-E-S-H-P-R-D-E-S-H. ठीक है? Chilrern, we have to do all questions and answers of this chapter. Like define the location of Himalai. वो वो मैंने आपको जब chapter study कराया था तब करवादिया था. What is the occupation of Jammu and Kashmir? यह भी हो चुका है आपका. What is the main language of Himalai? Himalai's Pradesh की main language हो चुकी है. write the short note about tourism place of Uttaraghan Uttaraghan के tourism place मैं आपको करा चुकी हूँ and describe the story of seven sisters all questions are we have completed so in next video we start chapter third okay the northern plains okay children thank you have a nice day ह्भाोच